हमारा मुद्धा है कि हमारे सडके को विकास हो, हमारे हाँ स्कूल विले, कालेज विले और हस्पिटल बने, इसे हमारा मुद्धा है कि विकास के नाम पर हमोड़ देंगे फर्स टाइम है इसलिए मैंको बहुत जागूता भी है कि हम चाहते हैं कि जो पिछले 60-70 सालों में विकास नहीं हुआ है हम चाहते हैं कि अब हमारे छेतर में विकास हो सरकार से राष्टा सडख आऊजय के लिए मांगे है तनितक ली पड़त यह आवे जाय क्या तो इसमिती बिटी उसको भी देखा और बोली है कि हां सड़क बनेगी सबको देख रही हूँ राहुल को देख रही हूँ क्या कहते हैं अकलेश को देख रही हूँ राहुल भी अपना एक बच्चा है चल रहा है क्या किया जाए यहां भी यहां से छोड़ के राय बरही ली गया है यहां तो आप तो इसमिती ही रहेंगी अमेठी में इस समय जो है बदलाव के लहेर चल रही है और इसमिती ही रानी को बंपर ओठ हो रहा है और राहुल गांदी जी जैसा कि वायनाट से और आबली से दो जगा चुमार डट रहे हैं पहले उनको सोचना चाहिए कि दोनों जगा में से एक जगा कहां चूच करेंगे पहले उनको इस पर बात करनी चाहिए हमारी चेतर में कोई मुद्दे नहीं है सारा कुछ एकदम फुलफिल कर रही है इसमिती रानी जी कनेट टू कनेट लोग तो लोग मिल रही है और अभी तक राहुल गांदी जी ने कभी यहां पर अपना निवास अस्थान नहीं बनाय है उन्होंने सड़क बनाई है छोटे-छोटे मार्ग बना दिये हैं और लोगों स्वास से लेकर सिच्छा से लेकर हर जगा वह खड़ी रहती है तो इसलिए यहां का मुद्दा यह है कि यहां पर जो चीज कभी नहीं हुआ है वो पिछले पांच सालों के अंदर हुआ है कि यहां पर डवल इंजन की सरकार आलडी काम कर रही है योगी मोदी के जोड़ी आलडी काम कर रही है वही हम लोग दुबार रिपीट करना चाहते है कोई मुद्द इसमें पी रहनी ने बाकी ही नहीं रखा है सब पूरा कर दिया है हां और जीजान से लगी हुई है उनको ऐसा नहीं है कि आज यहां रहूं कल दिल्ली खड़ी हों कल पहारी आना चली जाओं इसलिए कुछ नहीं सभी बच्चे सभी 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 दुरस्त ह में उन्होंने बहुत बड़ा योगजान दिया मेटकल में मेटकल कालेश तब खुला दिया है और सब कुछ कर दिया है और हम उनसे यह अफ्रेश्चा रखेंगे कि अगले पांच साल में इसमित्यानी इस अमनेथी छेतों को और आगे बढाएं यही हमारी इच्छा है